हाय गाइस, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज मैंने आपके लिए सभी एग्जाम के लिए, चाहे राष्ट्रपति हो चाहे प्रधानमंत्री हो या सीएजी पे कोई भी क्वेश्चन आज तक बनता है, कभी भी बनता है, उससे बाहर कोई भी क्वेश्चंस नहीं बनते हैं। जो बार बार वही रिपीट होते हैं वही वाला हम क्वेश्चन लेकर के आए हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, बहुत से क्वेश्चन आपके सभी एग्जाम के लिए UPP, railway, bank, SSC, GD, CHSL, CGL के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? पैंतीस वर्ष। यानी किसी भी नागरिक को जो भारत का रहने वाला है, अगर जो उसको राष्ट्रपति बनना है तो न्यूनतम आयु उसकी कितनी होनी चाहिए? पैंतीस वर्ष होना चाहिए। दूसरा क्वेश्चन है, संसद के लिए राष्ट्रपति का भाषण कौन तैयार करता है? संसद के लिए राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? तो केंद्रीय मंत्रिमंडल करता है। भारत के राष्ट्रपति चुनाव में उत्पन्न विवाद का निपटारा कौन करता है? तो सर्वोच्च न्यायालय करता है। तीसरा चौथा क्वेश्चन देखते हैं, भारत के राष्ट्रपति को उसके कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व किस प्रकार पद से हटाया जा सकता है? तो महाभियोग के द्वारा हटाया जा सकता है। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने की अधिकार किसे प्राप्त है? तो संसद को है। छठा क्वेश्चन है, संघ की कार्यपालिका की शक्तियां किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति में निहित है? तो अनुच्छेद तिरपन के तहत। सातवां क्वेश्चन देखते हैं, अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत राष्ट्रपति पर महाभियोग संसद के किस सदन द्वारा प्रारंभ किया जा सकता है? तो संसद के किसी भी सदन के द्वारा। आठवां क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को उसके पद से हटाने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो राष्ट्रपति को है। राष्ट्रपति लोकसभा को कब भंग कर सकता है? मंत्रिमंडल के अनुशंसा पर। दसवां क्वेश्चन देखते हैं, लोकसभा और राज्यसभा का संयुक्त अधिवेशन किसके द्वारा बुलाया जाता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा बुलाया जाता है। क्या राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों की चर्चा में भाग ले सकता है? तो नहीं ले सकता। वर्तमान में राष्ट्रपति का मास, मासिक वेतन कितना है, यानी उसकी सैलरी कितनी है? तो पाँच लाख रुपया है। तेरहवां क्वेश्चन देखते हैं, भारत के राष्ट्रपतियों को भारत के राष्ट्रपतियों में से कौन बिहार का राज्यपाल रह चुका है? तो डॉक्टर जाकिर हुसैन और रामनाथ कोविंद, ये दोनों लोग जो है भारत के राष्ट्रपति भी हुए हैं और उसके पहले बिहार के राज्यपाल भी रह चुके हैं। एक विधायक जो संसद में प्रस्तुत किया जाता है कि वह किस प्रक्रिया के तहत अधिनियम बनाया जा सकता है? तो राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद। निर्विरोध रूप से चुने गए भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो नीलम संजीव रेड्डी थे। यह भारत के प्रथम निर्विरोध चुने गए राष्ट्रपति थे। सोलहवां क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो पद ग्रहण के दिन से पाँच वर्ष तक। भारत के राष्ट्रपति को मिसाइल मैन की संज्ञा दी गई है, वह भारत के कौन राष्ट्रपति थे? तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम थे। भारत के मुख्य न्यायाधीशों में से कितने राष्ट्रपति के रूप में काम किया है, यानी कितने कितने लोगों ने काम किया? तो जस्टिस एम हिदायतुल्ला ने क्या थे, पहले सुप्रीम कोर्ट के जज थे। वित्त आयोग की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। किस सदन की अध्यक्षता में ऐसे व्यक्ति द्वारा की जाती है कि उस सदस्य का सदस्य नहीं होता है? तो राज्यसभा। भारत का राष्ट्रपति अपना त्याग पर किसको संबोधित करके देता है? तो उपराष्ट्रपति को संबोधित करके त्यागपत्र देता है। बाईसवां क्वेश्चन देखते हैं, केंद्र सरकार का प्रमुख कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होता है, यानी केंद्र सरकार का प्रमुख कौन होगा? तो प्रधानमंत्री होगा। प्रधानमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। भारत प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी वर्ष होनी चाहिए? तो 25 वर्ष होनी चाहिए, कई बार एग्जाम में बना हुआ है। पच्चीसवां वाला क्वेश्चन देखते हैं, संसदीय शासन व्यवस्था में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसके अधीन होती है? तो प्रधानमंत्री के अधीन होती है। लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए लोकसभा सदस्यों की न्यूनतम संख्या कितनी होनी चाहिए? तो 50 होनी चाहिए, इससे कम नहीं होनी चाहिए। अगर इससे कम रहेगी तो लोकसभा में जो होगा अविश्वास प्रस्ताव नहीं पारित किया जा सकता। संसद का सदस्य नहीं होने पर कोई व्यक्ति अधिकतम कितने माह तक केंद्रीय मंत्री रह सकता है? तो छह माह तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो संसद के प्रति। नेहरू की कैबिनेट में पहले गृह मंत्री तथा बाद में रक्षा मंत्री कौन बने? तो कैलाश नाथ काटजू बने थे। स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री कौन थे? तो आर के षणमुखम चेट्टी थे। बत्तीसवां क्वेश्चन देखते हैं, भारत के किस प्रधानमंत्री का विदेश में आकस्मिक निधन हुआ था? तो लाल बहादुर शास्त्री का। अपने प्रधानमंत्री काल में कौन सा ऐसा नेता एक बार भी संसद में उपस्थित नहीं हुआ? तो चौधरी चरण सिंह थे। मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत का प्रथम महान न्यायवादी कौन था? तो एम सी सीतलवाड़ थे। ये भारत के पहले अटॉर्नी जनरल थे, जिसको महान न्यायवादी कहते हैं। भारत सरकार को कानूनी विषयों पर परामर्श कौन देता है? तो अटॉर्नी जनरल यानी कि महान न्यायवादी देता है। भारत का महान न्यायवादी किसका विधि सलाहकार होता है? तो भारत सरकार का विधि सलाहकार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक यानी जिसको कैग कहते हैं का पद कितने वर्ष का होता है? तो छह साल का होता है। राज्य एवं केंद्र सरकारों के सभी खर्च की वित्तीय जांच कौन करता है? तो यही सीएजी यानी कि नियंत्रण महालेखा एवं परीक्षण करता है। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत धन विधेयक को परिभाषित किया गया है? तो 110 अनुच्छेद 110 के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसको सौंपता है? तो लोकसभा उपाध्यक्ष को सौंपता है। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो 30 वर्ष, कई बार एग्जाम में बना हुआ है। राज्यसभा की अधिकतम निर्धारित सदस्य संख्या कितनी होती है? तो 250 होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? एग्जाम में बना हुआ क्वेश्चन है, तो वह लद्दाख है। लोकसभा का पहला आम चुनाव किस वर्ष हुआ था? तो 25 अक्टूबर 1951 को हिमाचल प्रदेश में हुआ था। छियालीसवां क्वेश्चन दिया, राज्यसभा राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो छह वर्ष का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो जीवी मावलंकर थे। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने मनोनीत किए जाते हैं, यानी कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं कहाँ से? राज्यसभा से। तो उनकी संख्या बारह होती है, उनकी संख्या बारह होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना है, लोकसभा लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो मीरा कुमार। कब से कब से? चार जून 2009 से चार जून 2014 तक यह भारत की प्रथम महिला अध्यक्ष रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना है, राज्यसभा के लिए नामांकित होने वाली प्रथम अभिनेत्री कौन थी? तो नरगिस दत्त थी 1980 से छियासी तक। ये कई बार एग्जाम में बना हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लोकसभा में पहली बार अविश्वास प्रस्ताव किसके विरुद्ध लाया गया था? तो जीवी मावलंकर के विरुद्ध लाया गया था। यह भारत के पहले क्या थे? लोकसभा के अध्यक्ष भी थे और इन्हीं के प्रति पहली बार लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था। ये कई बार एग्जाम में बना हुआ क्वेश्चन है। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कौन सर्वोच्च है? तो संविधान है, यानी कि भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं है, इसका निर्णय कौन करता है? तो लोकसभा का अध्यक्ष करता है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? कई बार एग्जाम में बना हुआ क्वेश्चन है, तो 28 जनवरी 1950 को। सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश सहित कुल कितने न्यायाधीश हो सकते हैं? तो 33 प्लस वन यानी कि 34। कितने हो सकते हैं? 34। कई बार एग्जाम में बना हुआ क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लोकसभा में शून्यकाल की अवधि अधिक से अधिक कितने हो सकती है? तो एक घंटा हो सकती है। संसदीय व्यवस्था में शून्यकाल यानी जिसको कहते हैं जीरो आवर किस देश के देन है, यानी किस देश की देन है? तो वह देश भारत है। सदन की कार्यवाही का प्रथम घंटा क्या कहलाता है? तो प्रश्नकाल कहलाता है। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। ऐसे ही कंटेंट हम अपलोड करते रहेंगे। अगर जो भी डाउट है आपको तो कमेंट करके बताइए और वीडियो को अंत तक जरूर देखना चाहिए, क्योंकि कई बार ये यहाँ से प्रश्न बनते हैं और रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए thanks for watching.